Hi friends, मैं हूं Manav, welcome to movie Shuvie. दोस्तों मैं हक्का बक्का रह गया हूं थोड़ा सा जैसे ही मैंने Kashmir Files के सारे रिपोर्ट्स देखे हैं। कल भी ताबड़तोड़ बिजनेस है, मतलब छः दिन की जो कमाई है जो ऑफिशियली जी फाइव ने, जी स्टूडियो ने रिलीज़ करी है अपने इंस्टाग्राम चैनल पे, that is eighty seven point six odd crore. मतलब आप समझ पा रहे हैं कि मैं किस डायरेक्शन में बात कर रहा हूँ कि लोगों का लव इतना ज़्यादा मिला है इसको कि साढ़े तीन करोड़ से अब ये 87.56 कुछ ऐसे करोड़ जो है वो क्लोज कर चुकी है सिर्फ छः दिन के अंदर। और इसकी जो बड़ी खबर जो इसके बाद आएगी वो क्या है कि जब सेम चीज़ मैं आपको कल बात कर रहा हूँ तो ये किस मुकाम पे पहुँच चुकी होगी, सौ करोड़ का क्लब। कल ये हंड्रेड करोड़ के क्लब में होगी। हंड्रेड करोड़ मैं ऐसे बोलूँगा कि हंड्रेड करोड़ ये देशवासी हैं जो इसको इतना ज़्यादा प्यार दे रहे हैं और जो उसके पर्पस के साथ अटैच हो चुके हैं, जो ये प्लैक कार्ड ले लेके घूम रहे हैं कि do watch Kashmir Files because this content is very very relevant, they want to bring in a change in the society and the way we operate and also maybe some bit of indication to the government to act in time. ये बेसिकली इसका इंटेंशन है, कोई लड़ने झगड़ने का नहीं है कि आगे ऐसा ना हो। ज़बरदस्त रिएक्शन, माइंड ब्लोइंग रिएक्शन, मतलब मैं क्या बोलूँगा यार, मतलब hundred crore for a movie which is usually considered as a parallel cinema. ये अगर आप कुछ साल पहले चले जाएं टाइम के अंदर, नाइन्टीज़ तक भी और अर्ली टू थाउजेंड तक भी इस तरीके के सिनेमा को पैरेलल सिनेमा कहा जाता था। और आज ये इतना बड़ा हो गया है कि हम कंटेंट को ज़्यादा फेवर करते हैं, ना कि ड्रामा को। दोनों देखते हैं, दोनों की अपने अपनी चीज़ें हैं। कभी कभी आपको रिलैक्स करना होता है तो आप एंटरटेनिंग चीज़ें देखते हैं, आप देखना चाहोगे let's say Heropanti to या बच्चन पांडे, ये कुछ सिर्फ अनशंट देखने के लिए, just to relax, which is there is nothing wrong in that. But content driven चीज़ों की हिम्मत दे पाना विवेक अग्निहोत्री ने दिखा दिया कि अगर आपकी एग्जीक्यूशन और जो मुद्दे हैं और उसके अंदर अनफिल्टर्ड, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, अगर अनफिल्टर्ड तरीके से अगर आप दिखाते हैं तो लोग वो सच जानना चाहते हैं। और मैं फिर से एक चीज़ दोबारा बात बोल रहा हूँ, Kashmir Files के चलने का सबसे बड़ा रीज़न क्या है? ये रीज़न ये है कि इसके अंदर कुछ ऐसा कंटेंट दिखाया गया है कि वो ऐसा मटीरियल है जो कहीं पर भी अवेलेबल नहीं है। आप किसी भी डॉक्यूमेंट्री के अंदर, किसी भी न्यूज़ चैनल के ऊपर, कहीं पर भी ईजिली ये मंजर विटनेस नहीं कर सकते हैं। इसीलिए लोग जाके उसको देखना चाहते हैं, कंज्यूम करना चाहते हैं और फिर सौ करोड़ होते हैं। और सौ करोड़ तो इस जस्ट वन माइलस्टोन, आगे बहुत सारे इसके साथ माइलस्टोन आने वाले हैं। बहुत ज़्यादा इसको पसंद किया जा रहा है और लोगों को तो टिकटें नहीं मिल रही हैं। I think shows और बढ़ेंगे, अभी twenty seven twenty nine hundred तो हो चुके हैं, I think इसके शोज़ और बढ़ेंगे। तो अच्छी न्यूज़ है, जो लोग भी इस मूवी के साथ खड़े हुए हैं उनको ये जान के अच्छा लग रहा होगा कि hundred crore is just round the corner now. तो मिलता है एक और रिव्यू, एक और अपडेट के साथ। Don't forget to subscribe the channel. Bye bye.